नमस्कार दोस्तों, पड़ताल दुनिया भर की में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करने जा रहे हैं एक ऐसे मुद्दे पर, एक ऐसे इलाके के बारे में, एक ऐसे झंडे के बारे में जो जहाँ से आया है उसके अलावा भी पूरी दुनिया की politics पर, स्पोर्ट्स पर छाया हुआ है। फिलिस्तीन, गाजा किस तरह से इस समय इंटरनेशनल politics के एपिक सेंटर के तौर पर इमर्ज किया है कि अमेरिका हो या पेरिस में चल रहा ओलंपिक, हर जगह चर्चा फिलिस्तीन पर है और इजराइल के विरोध में जो आवाजें उठी हैं उसने एक दूसरा स्केल अख्तियार किया है। जिस समय मैं आपसे बात कर रही हूं उस समय गजा में बहुत बड़े पैमाने पर ऑनस्लॉट चल रहा है, मास Genocide चल रहा है और इस पर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं प्रबीर पुरकायस्थ। आपका बहुत बहुत स्वागत है प्रबीर। जैसा कि हम देख सकते हैं इस समय जो खबरें चल रही हैं, ये जो प्रोटेस्ट का पूरा विजुअल है, इसने अमरीकी politics को परेशान कर रखा है। ये जो प्रोटेस्ट है, ये नेतन्याहू वहां गए और वहां पे बड़े पैमाने पर कांग्रेस के भीतर और बाहर, बाहर खास तौर से जिस तरह से प्रोटेस्ट हुआ, उसने एक अपना मैसेज दिया है। तो इसको कैसे देखा जाए, क्योंकि कई दृश्य है, पेरिस में भी जो ओलंपिक चल रहा है वहां पर भी इस तरह के प्रोटेस्ट इसराइल के खिलाफ बहुत तेज हुए हैं।
तो देखिए, ये जो दृश्य है, ये नेतन्याहू आपने जो कहा कांग्रेस में गया, वहां पर बोला, और ये भी है कि सबसे ज़्यादा बार कोई ऐसा व्यक्ति बोला है जो किसी और देश का है यूएस कांग्रेस में। इसके पहले विंस्टन चर्चिल था, तीस, वो तीन बार बोले थे कांग्रेस में, नेतन्याहू चार बार बोले हैं। और इसमें एक मिलती जुलती शक्ल भी दोनों की है एक हिसाब से, क्योंकि हम विंस्टन चर्चिल को हिंदुस्तान में, इंडिया में हम उसको मानते हैं कि वो जो है आम कत्ल आम जो है हिंदुस्तान में किया था, ख़ासतौर से बंगाल फैमिन में जिसमें तीस लाख लोग मरे थे, विंस्टन चर्चिल उसके जिम्मेदार था। पर यह बात है कि दूसरे जगह पर विंस्टन चर्चिल की एक छवि है अच्छी। नेतन्याहू इस वक्त भी विवादित नेता है जो वहाँ पर गए हैं अमेरिका में, जहाँ पर दोनों मुख्य पार्टी इसराइल को समर्थन करता है, उनके खिलाफ भी कांग्रेस में बहुत सारे लोग उस पे उस कांग्रेस की मीटिंग में नहीं थे। और ये भी है कि बाहर इसके ऊपर काफ़ी प्रदर्शन हुआ, जो पहली बार मेरे ख्याल से नेतन्याहू के खिलाफ इतना बड़ा प्रदर्शन अमेरिका में हुआ है। अमेरिका क्यों अहमियत रखता है इसराइल के लिए? क्योंकि अमेरिका की अगर पीछे हाथ ना हो तो इसराइल ये सब नहीं कर सकता, क्योंकि इसराइल की बजट, उसकी आर्म्स, ये सब अमेरिका पर डिपेंड करता है। और इस वक्त हालत जो है कि इस गाज़ा के ऊपर, गाज़ा पट्टी पर अटैक जो उन्होंने किया है, और ये अभी नौवां महीना है जो चल रहा है, तो इसमें इतना खर्चा भी हुआ है, उनके लोग भी मरे हैं, फिलिस्तीन की बहुत ज़्यादा मरे हैं उसके तुलना में, पर इसराइल के लिए उनकी सेनाओं के एक अंश इसमें ख़त्म हुआ है।
जी।
ये तो आ, क्या कहेंगे इंज्योर्ड है, ये तो मरे भी हैं, तो 10 परसेंट उनकी फौजों की इसमें लॉसेस है कहते हैं, और इसीलिए उनका अमेरिका का बैकिंग बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये जंग वो चला नहीं सकते। वो भी जानते हैं, दुनिया की सभी मुल्क जानते हैं, अमेरिका की जनता भी इस चीज़ को जानती है। इसीलिए मैं समझता हूँ एक वहाँ पर एक दरार पड़ा है जिसपे इसराइल की प्रति जो पूरी समर्थन हुआ करता था उनकी इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स की, कांग्रेस की, दोनों पार्टियों की, उसमें कहीं ना कहीं एक दरार नज़र आता है।
जी।
और मैं, आपने जो कहा, एक ऐतिहासिक बात यह है कि साउथ अफ्रीका, क्योंकि हमारे वक्त की बात है, जब हम स्टूडेंट्स थे या उसके बाद की भी ज़िंदगी में हमने देखा है साउथ अफ्रीका कैसे धीरे धीरे दुनिया में आइसोलेट हुआ। अब वही चीज़ थी, यूरोप और अमेरिका का समर्थन साउथ अफ्रीका के प्रति थी और तीसरी दुनिया को वो पूछते नहीं थे। पर धीरे धीरे वहाँ के स्टूडेंट्स, अमेरिका और इंग्लैंड की भी स्टूडेंट्स ने, दूसरे देशों के स्टूडेंट्स ने, उनकी और भी लोगों ने प्रोटेस्ट शुरू किया और अल्टीमेटली साउथ अफ्रीका आइसोलेट हो गया।
हम्म।
और रिसेंटली यहाँ पर आपको याद होगा, मालूम है, हमने पिछले पिछले बार भी डिस्कस कर चुके हैं, International Criminal Court, International Court of Justice दोनों ने करार दिया है कि ये वॉर क्राइम कर रहा है और ऑक्यूपेशन गाज़ा और वेस्ट बैंक गा, गाज़ा की ऑक्यूपेशन इलीगल है।
जी। जी।
इलीगल बहुत कठिन शब्द होता है और उस इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में पंद्रह जजेस होते हैं, उसमें मेरा मेरे ख्याल से ग्यारह जज ने कहा है कि ये इलीगल है।
कहते हैं शब्द।
तीन जजों ने कहा कि नहीं इलीगल नहीं है, एक कहीं बीच बचाव कर रहा था, ऐसे सिचुएशन है। तो एक बहुत अहमियत रखती है कि दुनिया की जो क्या कहेंगे एक लेजिटिमेसी होती है देशों की, ये वो लेजिटिमेसी इसराइल की तीसरी दुनिया में जो हम कहते हैं थर्ड वर्ल्ड ग्लोबल साउथ, उस पर नहीं है, पर यूरोप और अमेरिका के बल पे जी वो टिके हुए हैं, वहाँ भी दरार देखने को मिल रहा है।
जी, और देखिए इसी क्रम में हमें दिखाई दे रहा है कि पेरिस में जहाँ ओलंपिक चल रहा है वहाँ पर भी फिलिस्तीन के पक्ष में जो माहौल है, जिस तरह से लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, बाकायदा फिलिस्तीनी फ्लैग दिखाया जा रहा है जब इजराइल की टीम एक्ट कर रही है। और एक ऐसे वेट लिफ्टर की भी कहानी चल रही है जो काफ़ी मार्मिक है कि किस तरह से उन्हें इस बार मौका नहीं मिल पाया क्योंकि वह गाज़ा में पानी भर रहे थे। इसी के साथ ये वीडियो भी काफ़ी चल रहा है, वायरल है यह वीडियो और यह कहानी भी। ये वेट लिफ्टर हैं जिन्होंने पिछले ओलंपिक में लगातार एक विजेता के तौर पर रहे, फिलिस्तीन के हैं और इस बार ये ओलंपिक में कोई अपना रोल अदा नहीं कर पाए। और इसका कारण जो इन्होंने बताया कि जो गाज़ा में हालत है, जिस तरह से ये रहते वहीं पर हैं और अपने परिवार को बचाने के लिए वहाँ पर पानी लेकर आने के लिए किस तरह से मशक्कत करनी पड़ी, जिसकी वजह से 20 किलो वजन कम हुआ। तो ये एक ह्यूमन एंगल स्टोरीज भी उस समय चल रही हैं जब ओलंपिक चल रहा है और बड़े पैमाने पर फिलिस्तीन में हमला भी जारी है। तो इस बीच जो हकीकत है, ज़मीन पर जो हो रहा है फिलिस्तीन में, वो दिल दहलाता है कि किस बड़े पैमाने पर विध्वंस चल रहा है, मास Genocide चल रहा है, जिसकी ये तस्वीर कुछ आंकड़े भी कह रहे हैं। क्या इसके जरिए हम कुछ समझ सकते हैं?
देखिए, ये तस्वीर जो है जुलाई की है, ठीक है ना, उसकी दी हुई है कि 60 प्रतिशत वहाँ जो बिल्डिंग्स है वो गिर चुकी है। तो 100 परसेंट जो था पहले 60 परसेंट अब नहीं है, गिर चुके हैं। तो जो रेसिडेंशियल बिल्डिंग्स वहाँ खड़े हैं, सिर्फ़ 40 परसेंट रेसिडेंशियल बिल्डिंग्स हैं अभी भी, जिस पे लोग रह सकते हैं। अब इन बिल्डिंग जो टूटे हुए हैं, गिर गए हैं, उस पर कैसे रहेंगे लोग, वो तो अलग बात है, वो तो रिफ्यूजी कैंप्स में ही ज़्यादातर है। अस्पताल पैंतीस थी, उस पर सिर्फ़ पंद्रह चल रहे हैं, वो भी बिजली नहीं है आधे टाइम पे, पानी नहीं है ठीक तरह से पीने का, दवाइयों की और दूसरे जो ज़रूरतें होती है वो तो नहीं है, बहुत कम मिल रही है, एकदम नहीं है नहीं कहूँगा, बहुत कम मिल रही है, जिस वक्त इतने लोग घायल होकर इन अस्पतालों में आ रहे हैं। तो रोड नेटवर्क जो है वो टूट चुकी है, स्कूल बिल्डिंग्स 88 परसेंट ख़त्म कर दी गई है। तो मतलब कोई भी स्ट्रक्चर जो थोड़ा बड़ा है जिस पे रिफ्यूजीज रह, रह सकता है, वो भी धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है। अस्पताल चलना बंद हो गया, बिजली वहाँ नाम मात्र मिलता है, कुछ जगहों पे सिर्फ मिलता है आपका डीजल सेट वगैरह से, और डीजल भी वहाँ आ नहीं सकता क्योंकि चारों ओर से ब्लॉकेड है, तो हम पहले भी जिक्र कर चुके हैं।
जी।
इस हालत में यहाँ जितने लोग मरे हैं, चालीस हज़ार लगभग मरे हैं आज के तारीख पे,
और एक लाख के करीब घायल, जिसमें तेरह और मारे जाने वालों में तेरह चौदह हजार बच्चे, ऑफिशियल जो आंकड़े हैं उसके मुताबिक।
मेरे ख्याल से आधे बच्चे हैं उसमें से, बच्चा किस उम्र तक गिनेंगे उस पर बहुत डिपेंड करता है। आधे बच्चे चालीस हज़ार में मरे हैं, पर ये एक छोटा हिस्सा है, और भी बड़ा हिस्सा है जो मरे हैं बीमारी से, उनको तो आप बमबारी से मार, मारे गए हैं नहीं गिनेंगे पर वो भी इसीलिए मरे हैं क्योंकि वहाँ की इंफ्रास्ट्रक्चर पूरा ख़त्म हो चुका है। तो ये जो इशू है तो उसमें लैंसेट ने एक महीना पहले डेढ़ महीना पहले एक शोध करके बताया था कि उस वक्त एक लाख छियासी हज़ार लोग उनके मुताबिक मर चुके हैं। दस हज़ार सभी कह रहे हैं कि डेड बॉडीज जो है दफ दफन हो गए हैं इस इमारतें जब गिरी है उसके नीचे।
मतलब आप कह रहे हैं कि ये अक्टूबर से लेकर जून जुलाई के बीच उनका कहना है कि इतने लोग मारे जा चुके हैं।
हाँ जून जुलाई की पहले की खबर है ये एक महीना पहले की है।
जी।
उनका एस्टिमेट था तब छत्तीस हज़ार लगभग मरे थे ऑफिशियल आंकड़े में। ऑफिशियल आंकड़ा इसराइल भी मानता है सही है क्योंकि सिर्फ़ अस्पताल के आंकड़े हैं। दूसरे लोग अगर दफ मान लीजिए इमारत गिरी है उसके नीचे है तो इस पर काउंट नहीं होती है। तो ये इसीलिए और बीमारी से जो मरते हैं वो इस पर काउंट नहीं होती है। इसीलिए लैंसेट का कहना इस जंग की वजह से उस वक्त छत्तीस हज़ार नहीं उसका करीब एक लाख छियासी हज़ार लोग मर चुके हैं। अब जानते हैं लैंसेट बहुत ही अच्छा वेल नोन एक गहरा शोध करके इन सब चीज़ों को कहता है।
जी। गहरा शोध करके।
तो ये हालत है कि इस वक्त अगर आप तस्वीर देखें ये करीब चार पाँच महीने पहले की है। इस वक्त और भी ये यूएन का एक एजेंसी है जो इसका ऊपर से सैटेलाइट से तस्वीर लेता है, उसके ज़रिए ये बना हुआ है। तो इसका ये दिखाता है कितना भयानक बमबारी गाज़ा पट्टी पे हुआ है। ये है गाज़ा पट्टी, पूरा बमबारी कैसे हुआ है दिखाता है।
हम्म हम्म।
और ये पाँच चार पाँच महीने पहले की दृश्य है। और गाज़ा सिटी में सबसे ज़्यादा हुआ है। गाज़ा सिटी एक पार्ट है इसकी, पूरी चीज़ जो है गाज़ा पट्टी है, जिसपे और भी शहरें कहेंगे हम, कहेंगे इलाके कह सकते हैं, जो भी कहे, क्योंकि ये करीब करीब एक कंटिन्यूअस इलाका है जिसमें खान यूनिस भी है।
हम्म।
अब देख पढ़ रहे होंगे अभी हमला हुआ है।
खान यूनिस में अभी हुआ है। जी।
गाज़ा पट्टी जो है, इस गाज़ा पट्टी में खान यूनिस भी है, गाज़ा शहर है, और भी कुछ इलाके इस तरह के आते हैं। तो इन जगहों पे करीब करीब 80 प्रतिशत बिल्डिंग्स इस वक्त ये तो गिरा दिए गए हैं, ये तो क्षतिग्रस्त है, काफ़ी कमज़ोर हालत में है। तो ये इसकी हालत हालात जो है आपके सामने डिटेल्स में सिर्फ ऊपर की सैटेलाइट इमेजरी से ये कलेक्ट किया गया है।
ये कलेक्ट किया हुआ है।
तो इसी इसी का जो आ, क्या कहेंगे ज़मीनी तस्वीर जो है हमको मिलना मुश्किल है, क्योंकि वहाँ इंटरनेट नहीं चल रहा है, बहुत मुश्किल से चलता है। फ़ोन थोड़ा सा आता है, फ़ोन के ज़रिए कुछ इंटरनेट भी मिलता है, पर वहाँ से पूरी कम्युनिकेशन इस वक्त बहुत मुश्किल है।
जी।
और जो यहाँ पर क्रॉसिंग्स थी जहाँ के ज़रिए वहाँ पर खाना वगैरह पहुँचता, रसद पानी जाता था, सब बंद है।
रसद पानी जाता था।
और अमेरिका बड़ा ढाक ढोल पीट के बताया था कि हम एक अलग सी पोर्ट बना रहे हैं, हम एक वहाँ पर एक पियर कर रहे हैं जिसके ज़रिए जहाज़ आएँगे, सामान देंगे, वो सब गलत निकला और वो एक दिन ही एक हफ्ता चला, पर वो भी कामयाब एक दिन के लिए ही था। और वहाँ पर जितना सामान गया उस सात दिन में तो वो पूरा जो क्रॉसिंग्स है उससे हर रोज उतना उतना जाता था। मतलब एक दिन की सामान देने के लिए अमेरिका ने 230 मिलियन डॉलर खर्चा करके ढाक ढोल पीट के कहा था कि हम ये करेंगे। तो इस पर सवाल लोगों ने की उठाया है कि ये इसलिए किया गया था, ये तो जो इजरायली हमला हुआ था, याद होगा आपको चार इजरायली हॉस्टेजेस को उन्होंने बाहर निकाला था, उसके लिए इसको इस्तेमाल हुआ, ये भी प्रश्न है।
जी।
हम मानते हैं कि कोशिश अच्छी थी अमेरिका की, अगर ये माने भी तो निकम्मापन तो ज़ाहिर होता है कि इतना बड़ा राष्ट्र इतना सैटेलाइट आसमान में भेजता है, पर एक टेम्पररी रसद पानी के लिए एक टेम्पररी पियर जहाज़ नहीं कर सकते।
हम्म। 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 रसद पानी देने के लिए। जी। और इसमें मुझे लगता है कि एक जो इम्पोर्टेंट नक्शा है जो हर बार हमें देखना बहुत ज़रूरी है और याद दिलाना भी ज़रूरी है तमाम दर्शकों को, क्योंकि ये 2005 तक का है। अभी स्थिति तो और ज़्यादा ख़राब है और जिस तरह से एक दिन में 24 घंटे के भीतर डेढ़ हज़ार डेढ़ लाख लोगों को डिस्प्लेस किया गया है, तो ये कम से कम एक ऐसी चीज़ है जो याद दिलाती है कि 1947 में फिलिस्तीन यानी क्या था और 2005 तक का जो हमारे पास है उसमें कहाँ पर है फिलिस्तीन।
तो इसीलिए इस तस्वीर ही ज़ाहिर करता है कि इसराइल को क्यों सेटलर कॉलोनियल करार दिया जाता है। सेटलर्स हैं, जिस तरह से अमेरिका को आपको याद होगा, अंग्रेज़ गए थे, यूरोपियंस गए थे, वहाँ की जो रेड इंडियंस कहते थे उनको अमेरिकन इंडियंस कहे या इंडिजिनस पीपल कहे अमेरिका के, उनको धीरे धीरे वहाँ से धकेलते हुए उन्होंने सेटलमेंट्स कुछ सेटलमेंट्स पे बंद कर दिया था एक हिसाब से और ज़मीन उनको पूरा ले लिया था।
रेड इंडियंस है जी।
यहाँ था अब सफ़ेद इलाका जो है वो है जूइश सेटलमेंट्स था उस वक्त।
हम्म।
यूनाइटेड नेशंस को तो देखेंगे कि उस वक्त यूनाइटेड नेशंस में सफ़ेद देशों का उसका बुलबाला था, तो उन्होंने इसराइल को 50 परसेंट से ज़्यादा इलाका दे दिया था।
बोलबाला था,
उससे भी उनको क्या कहेंगे, वो खुश नहीं हुए। तो वो 48 से सैता 67 तक जंग करके उसको यहाँ से समेट दिया।
समेट दिया इन लोगों ने,
अब देख सकते गाज़ा पट्टी जो पहले इतना था उसको इतना छोटा बना दिया गया है। और अब देखें जो ये पैलेस्टाइन लगा हुआ इलाका था वो भी टुकड़े टुकड़े कर दिए गए हैं। इतने टुकड़े हुए हैं कि उनका कंटिग्यूटी एक से दूसरे का जाने का संभव नहीं है।
एक साथ रहना, मिलना जुलना। हम्म।
और सब जगहों पे वहाँ पर चेक पोस्ट है, मिलिट्री है वहाँ पर, ताकि आप यहाँ से अगर यहाँ जाएँगे तो भी आपको वहाँ पे चेक पोस्ट से गुजरना पड़ेगा, यहाँ से निकलते हुए और यहाँ घुसते हुए। वेस्ट बैंक में इस वक्त लड़ाई चल रही है उस पर कि सेटलमेंट्स को कैसे बढ़ाया जाए। तो ये
और एक और जो चिंता का विषय है कि यह युद्ध अब फैल रहा है, इस पूरे इलाके में उसकी एक छाया पड़ रही है, जिस तरह से यमन, हूती और उन्होंने जिस तरह से तेल अवीव में अभी हमला किया ड्रोन से, तो इससे तो दिखाई दे रहा है कि एक रिटेलिएशन भी हो रहा है।
देखिए, इसमें दो पहलू है। इसमें एक पहलू तो है कि वो जंग जो बढ़ने की बात आप कर रही हैं, इस पे एक पहलू तो है जो आपका लेबनान से हो रहा है, जहाँ पर हमा हमास नहीं हिजबुल्लाह है, और वहाँ पर लड़ाई शुरू हुआ है।
जी।
इस वक्त करीब अस्सी हज़ार इसराइल की जनता इस लड़ाई से अपने घर बार छोड़ के अंदर गई है और उसी तरह लिटनी रिवर तक, नदी तक और भी उधर हमले चल रहे इसराइल की, वहाँ पर शेलिंग और उसकी बमबारी है। तो एक लो लेवल एक वॉर एक हिसाब से हिजबुल्लाह और हिजबुल्लाह और इसराइल के बीच में चल रही है।
लेबनान में चल रही है।
वो क्या बड़ा रूप लेगा, ये सवाल है, क्योंकि इसराइल लगातार धमकी दे रहे हैं कि हम लेबनान में घुसेंगे, हम इनको हटा देंगे लिटनी रिवर तक।
जी।
जो पहले उन्नीस दो, दो हज़ार सात तक, सात में लड़ाई हुई थी, उनको कोशिश ये थी, वो सफल नहीं हुई थी, तो दोबारा उस लड़ाई को करने की स्थिति में है या नहीं हमास के साथ, इस लड़ाई के साथ, इस प्रश्न चिन्ह है। पर एक लड़ाई तो ये है। दूसरी तरफ यमन ने हूतीस, जहाँ पर एक हिस्से पर कब्जा है उनकी, अंसरुल्लाह जो एक हिसाब से पॉलिटिकल पावर अंसरुल्लाह है, उन्होंने आप जानते ही हैं रेड सी पर जो जहाज आ रहे हैं सुएज की तरफ जा रहे हैं, उन्होंने उस पर बमबारी की है और ड्रोन्स वगैरह के अटैक्स उस पर चल रही है।
जी।
उन्होंने कहा इसराइल पे जो जा रहे हैं, इसराइल के साथ जो मिले हुए हैं, उन जहाज़ों को हम जाने नहीं देंगे। बड़े पैमाने पे जहाज़ को डाइवर्ट करना पड़ रहा है पूरा अफ्रीका को घूम के यूरोप जाने के लिए या अमेरिका जाने के लिए। सुएज कनाल ब्लॉक कर दिया, एक बहुत बड़ा हिस्सा सुएज कनाल में जो जहाज़ें जाती थी वो नहीं जा रही है। उन्होंने और इसको बढ़ाया है इस बार इस बार और तेल अवीव में ड्रोन जो अटैक आप कह रहे हैं, 2000 किलोमीटर घूम के जाके मेडिटेरेनियन समुद्र के उधर से आके इन्होंने वार किया तेल अवीव में, और उसमें एक मरे हैं, एक इसराइली मरे हैं और 10 घायल हुए हैं।
जी। एक इजरायली मरे हैं। जी।
तो ये अगर आप देखें तो यमन भी अब इस इलाक इस इलाके में जंग में आएगा क्या?
हम्म।
उस पर हुदैदा पोर्ट पे, जिसकी तस्वीर यहाँ पर है, बड़े पैमाने पे इसराइल ने अटैक किया है। ये वही तस्वीर है हुदैदा पोर्ट पे, और उस पोर्ट पर पहले सऊदी अरेबिया और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने कई बार हमले किए हैं तो ये हमला नया नहीं है।
हम्म। तस्वीर है। जी।
और हूती इससे पीछे नहीं हटे पिछले बार भी। और इस वक्त लग रहा है कि सऊदी अरेबिया से उनका जो जंग चल रहा था, वो शायद एक शांति की ओर बढ़ सकता है। यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स इस जंग से पहले ही बाहर आ गया है।
जी।
पर ये अगर सऊदी अरेबिया भी अगर कोई चुक्ति बनाने, कोई एग्रीमेंट कर ले तो यमन के हूती से ख़ास तौर से कि यमन में भी टुकड़े हैं तो मैं उस पर नहीं जा रहा हूँ।
यमन से। हम्म। अलग अलग हिस्से। जी।
इस वक्त नॉर्दर्न यमन में हूती सबसे बड़ा शक्ति है और वो हम इस नॉर्दर्न यमन पे कब्जा कर लिया है पूरी तरह से। तो वहाँ पर ये पार्ट अगर दूसरे बॉर्डर्स सऊदी जहाँ पर जंग चल रही है सऊदी से वो बंद हो जाती है तो ये इनको और भी क्या कहेंगे सहूलियत होगी इसराइल के खिलाफ जंग करने की। और अंसरुल्लाह को नज़रअंदाज करना बहुत ही क्या कहेंगे गलत होगा इसीलिए कि जब सऊदी अरेबिया इतना पैसा है, इतना हथियार है, अमेरिका के पूरा सहायता मिली हुई थी, अंग्रेज़ यूनाइटेड किंगडम भी उसको सहायता कर रहे थे, ये तो चप्पल पहन के बंदूक लेके लड़ाई करते उस वो भी इन इनको मुकाबला किए, यहाँ पर उन्होंने मुकाबला किया इन्होंने हूतीस ने, और ईरान से इनको सहायता मिलती है, सही बात है, पर ये इन्होंने दिखा दिया कि हूतीस को इस तरह से परास्त करना आसान नहीं है।
हम्म। अगर यहाँ पर हाँ।
इसीलिए अगर जंग में और दो पहलू खुलता खुलता है इजराइल, लेबनान और यमन, तो इसराइल के लिए भारी पड़ने का संभावना है।
लेबनान और यमन दोनों।
इसीलिए कितना बोल रहे हैं और कितना करेंगे वो देखने वाली बात है। पर अगर इसराइल इस रास्ते पे गया तो पूरी वेस्ट एशिया में और भी इनकी आइसोलेशन बढ़ेगी और लगता है जिस तरह से सऊदी अरेबिया से लेकर दूसरे मुल्क इसराइल से हट रहे हैं तो एक लार्जर एक्सिस बनने की संभावना है। इस पर आपसी जो लड़ाई है, विवाद है ईरान के साथ सऊदी की जैसी, वो धीरे धीरे वो कम होता जाएगा और इसराइल के खिलाफ जो शक्तियां हैं वो ज़्यादा मजबूत होंगे।
जी।
पर उसका कीमत जो चुका रहे हैं इस वक्त वो सबसे ज़्यादा चुका रहे हैं गाज़ा और फिलिस्तीन के लोग।
गाजा और फिलिस्तीन फिलिस्तीन के लोग। तो चलिए कम से कम एक जो दूसरी तस्वीरें हैं, क्योंकि एक तरफ़ पॉलिटिकल तस्वीरें हैं जो अमेरिका से लेकर पेरिस तक में हैं और और भी दुनिया के और देशों में जहाँ इसराइल के खिलाफ विरोध तेज हुआ है और वहीं इस युद्ध में भी अलग अलग डायमेंशंस आ रहे हैं। हमारी चिंता गाजा में जो Genocide चल रहा है वो कैसे रुकेगा और उसकी तरफ़ कोई पहल होगी, ये हम आपके साथ मिलकर इस पर चर्चा करते रहेंगे। आज के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।